नमस्कार दोस्तों स्वागते आपका क्रिकेट विद नारेन के साथ तो गाईज हम हमेशा की तारा लेकर आये क्रिकेट के तीम बड़े ने उस तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना वर्ल्लकप में भी अच्छा प्रदर्शन करेगा और जिस तरह से विराट कुली ने ब्रेक के बाद फर्स्ट मैच खेला आये बिल्कुल विंटेज विराट कुली ग्राउंड पर नजर आये गाइस सारे एक्सपर्ट विराट कुली की तारीफ कर रहे हैं, सारे एक्सपर्ट को लगता है कि विराट कुली T20 वर्लकप में अच्छा प्रदर्शंग करेंगे, गाइस कपिल देओ के इस स्टेटमेंट पर आपके क्यावी उजे कमेंट करके जरूर बताए, नमबर टू गाइस, ICC T20 रैंकिंग में कुछ चेंजेस आ गए है, T20 बैटिंग रैंकिंग में सुर्य कुमार यादव ये नमबर दो से नमबर तीन पर आ गए है, और मौमद रिजवान के इंडिया के अगेंस 42 बॉल में 43 रंस की इनिंग के वज़े से मौमद रिजवान ये नमबर दो पर आ गए है, वही बाबर आजम ये 810 रेटिंग पॉइंट के साथ अभी भी नमबर वन पर है, वही टी 20 ओल राउंडर्स रैंकिंग में हर्दिक पांडे ये उपर चलांग मारकर सीधा नमबर पाच पर आ गए है 167 रेटिंग पॉइंट के साथ, वही मौमद नभी ये 257 रेटिंग पॉइंट के साथ अभी भी नमबर वन पर है, नमबर थ्री गाइस, फॉर्मर इंडियन सिलेक्टर सभा करीम ने दिनेश कार्थिक और रिशपपन को लेकर एक बड़ा स्टेट्मेंट दिया, सभा करीम ने कहा कि मैं काफी सर्प्राइज था कि रिशपपन प्लेइंग इलेओं का हिस्सा नहीं है, मुझे ऐसा लग रहा था कि दिनेश कार्थिक के जगा रिशपपन केलेंगे, नो डाउट दिनेश कार्थिक अच्छे प्लेइर है लेकिन रिशपपन ये इंडिया के एक्स फैक्टर है, और रिशपपन ने इंग्लेंड और सौथ अफरिका के खिलाब वाइट बॉल सीरीज में अच्छा प्रदर्शन किया था, रिशपपन काफी अच्छे फॉर्म में है, जरूर रिशपपन ये कंसिस्टन पफॉर्मर नहीं है, लेकिन वो ऐसे प्लेयर है कि अगर फॉर्म में है रहे तो कोई भी मैच जीता सकते है, और रिशपपन ये इंडिया के फ्यूचर प्लेयर है और अगर हम उसे प्लेइंग इलेंगे उन से बाहर रखेंगे तो प्लेयर का confidence लूज हो जाता है, सभा करिम ने आगे ये भी कहा कि रिशपपन ये फ्लेक्जिबल प्लेयर है, आप उसे नमबर चार, नमबर पाच या नमबर चे कोई भी पोजिशन पर खिला सकते हैं, और सबसे बड़ी बात रिशपपन ये लेफ्ट हैंडर है, जिसके वज़े से वो मिडल में आके बॉलर्स का रिदम तोड़ सकते हैं, सबा करीम ने का कि मैं बिल्कुल भी हैपी नेवी हूँ मैनेजमेंट के इस डिसिजन से, क्योंकि रिशपपन ये एक्स फैक्टर हो सकते हैं अस्ट्रेलिया में होने वाले टी ट्वेंटी वर्ल्ल कप में, शलिए गाइज आज के लिए बस इतना वीडियो अगर अच्छे लगे हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें,